असलाव लेकुम दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद इक्बाल और आप देख रहे हैं इस चैनल के उपपर मेरे इस सीरीज का नाम है इनोवेशन हब इनोवेशन हब का मकसद यह है कि मैं पाकिस्तान के बाहर जो गुमने पिरने का मेरे इतिफाइब है वहां पर इन जो सर्वेसेश देखी हैं और और आय्ना कैसे पाकिस्तान क कैसे यूज्य है को चईबा कर His कि दों करें करा लें और subscribe करने के बाद आप बैल आइकन को भी क्लिक कर लें ताके आपको जो भी मेरा नया वीडियो हो वो आपको नोटिफिकेशन में पता चल सके इसके बारे में जी जना तो पाकिस्तान का सबसे बारा मस्ला जो के मुझे लगता है वह है करप्शन आप किसी भी कॉर्मे बिजन के साथ बियुक्त आपको काइए बॉल खुश यह गया है, तो क्ली को से रहे सकता हुएती है, पाकिस्ता से बाहर Undertale नहीं से संसे, यह हुआ है मुझे बीज़ा के चक्कर में डीजारी अटेस्स कर वानी थी मुझे तो इपनी दिग्री लेके यहां पर में इसलों धूब तो हाल कुछ इस तरह का था कि पहले संस्थ तरह कि पूछ था वहां वेसेपशन अगे घ्लार निकाल लिए हैं यहांपर तो इसमें पहले मुझें कि आप कैश में पेमेंट करेंगे या कार्ड से पेमेंट करेंगे मैंने का मेरे पास अभी तिलाल कार्ड नहीं है मैं कैश से पेमेंट करेंगा तो उसने का अगर आप कैश से पेमेंट करेंगे तो मैं आपको नंबर निकाल के दिया वह कैशियर का नंबर तो पहले मेरा नंब एकमणने क कउंटर के आया, वहान पर गया कशेयर के पास, और कशेयर ने जितनी ती भी means बनती थी उस परहद कि उसने वह Peace मुझे ली और उसने मुझे एक यह despair द 시र. यह है इधिर्म कार्ट तो कि यहां पे गौर्वर्विसेस में यूज होता है तो उसने क्या किया पैसे उसने मुझसे ले लिये और समय एक आड कमा दिया उसने का गए अब आप दुबारा से नंबर लें डिग्री अटेस्ट कराने का और आप वेटिंग अरिया में जाकर बैठ गया मेरा नंबर आया मैं जो भी गौर्वर्मेंट अपिसर था उसके पास गया अब वहां पे पेमें टोगड़नी है लेकिन कैश का कुई डीलिंग नहीं यह अनि अंडर टेबल आप को पचासों करे रहें चाय पानी मांग रहा है वह ऐसा कुछ चक्र नहीं चाय पा बनाब यह तो एक आइडियल केसे जागा फाकिसान में में इतना था एक्सपेक नहीं करता कि वह सब कुछ भी करें करें तो बड़ी अच्छी बात है लेकिन अगर नहीं भी कर रहा तो भी अकर वह पैसे ले नहीं छोड़तें तो भी बड़ी बात होगी तो कहने माँसाद यह कि मैं उसके पास गया उसने मेरी डिग्री ली उसने डिग्री को अटेस्ट किया अटेस्ट करने के बाद चुप पेमेंट थी वह इस काट के तुरू ही तो इधरम काट है यह इसके इंदर पैसे उतने लोड हो गए थे जितने की वह सर्विस थी वह उसने अपने कि ढ़र बातबड दो ने का अबी चांस नहीए कैश को चोडि उने का ही करफ्ष identify एले का रफनी का पी चांस नहीं है चाहभी एलज़ अटविसाट अग्रफ भी बैति मोई चांस नहीं हुए झाय पानी के पैसे मांगने का भी चांस नहीं है वो भी आपस में बैठी हुए तो एक self monitoring का भी system है दूसरा यह कि cash की delay ही नहीं है फिरे से car system है तो जिन लोगे पास credit card है अपने credit card से payment करते हैं जिनके पास cash है उनका cash cashier ले ले लेता है और उसको load करके ले लेता है तो इस तरह corruption को government office से उन्होंने खतम किया हुआ है पाकिसान में अगर इसी किसम का कोई system लायागा है तो यकीना पाकिसान के government offices से corruption का खात्म किया सकता है आपको यह idea कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो इसको और बापे इखियार तक पहुचाईए इसको लादर साबर शेयर कीजिए और अगर आपको कुछ और positive कोई और idea है आपके पास corruption को खतम करने का cashless counters बनाने का government offices में तो जरू शेयर कीजिए और I'll be waiting for your comments इसको लाइक के अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक जरू करिएगा मेरा सबस्क्राइब जरू करने चैनल आपने और अपना दोस्तों ग